हमको आज इस पर नए सोच के साथ आगे बढ़ना है। बच्चों को जेल भेजने की जरूरत नहीं है। हम चैट पे मान लीजिए हमने कह दिया कि अरे हमें तो रोज ड्रग चाहिए, अब हमें पकड़ करके जेल में डाल दोगे? ये क्या व्हाट्सएप चैट है? जो बच्चे हैं जिनके जिनके केस समाज के सामने नहीं आए, उनके बारे में सोचिए, उनके बारे में कोई चिंता करने वाला है?
अभी तक सबसे ज़्यादा ड्रग कंजम्पशन को लेकर एनडीपीएस जो कानून है वो चर्चा के केंद्र में रहा है और इसी एनडीपीएस कानून को एक याचिका के जरिए सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई है। हमारे साथ याचिकाकर्ता वकील जयकृष्ण सर हैं। सर, जो कंजम्पशन को लेकर बार बार मुद्दा उठ रहा है, जैसा कि केंद्र सरकार के कुछ लोगों ने कहा कि इस मामले में बदलाव करके कंजम्पशन को ये को अपराध न मानकर उनकी काउंसलिंग होनी चाहिए, इसको लेकर आपने याचिका किस तरह से दाखिल की है और कोर्ट का क्या रुख रहेगा, क्या आपका मानना है?
मुझे उम्मीद है कि इस बार हमारी याचिका का, इस याचिका पर जरूर कुछ सकारात्मक निर्देश जरूर जारी होगा माननीय उच्चतम न्यायालय से। हमने पहले भी दो बार याचिका दी थी, किसी कारण से इनएडवर्टेंटली कॉज ऑफ एक्शन नहीं था। हकीकत ये था कि हम ऑडियो सुन नहीं पाए थे, तब तक माननीय सीजेआई ने उसको डिसमिस कर दिया था। हमने फिर उसको फाइल किया after collecting more facts. Mumbai high court, Bombay high court के जो ऑर्डर थे रिया चक्रवर्ती के बेल के मामले में, मैंने उसको भी आधार बनाया था कि सेक्शन 27 ए जो है वो बहुत ही खतरनाक धारा है, जो कंज्यूमर है और जो कंज्यूमर के लिए दोस्त है, नौकर है उसका, अगर वो खरीदता है तो फिर उसको ड्रग ट्रैफिकर मान लिया जाता है, ड्रग सिंडिकेट का हिस्सा मान लिया जाता है, जिसमें जिसके लिए 20 साल का प्रावधान है, जेल का प्रावधान है। जबकि एक कंज्यूमर जो है वो 6 महीने के जेल काट के निकल जाएगा या रिहेबिलिटेशन कहेगा हम अपना पुनर्वास चाहते हैं, उस नाम पे निकल जाएगा। तो मेरा मानना है कि सबसे पहले तो जो कंजम्पशन एस्पेक्ट को क्रिमिनलाइज किया गया है उसको ख़त्म किया जाए। NDPS एक्ट का उद्देश्य बहुत महान उद्देश्य था कि ड्रग ट्रैफिकिंग पे हमला करना है और जो कंज्यूमर्स हैं ड्रग के, उनको समाज की मुख्य धारा में लाना है पुनर्वास करके। लेकिन उसमें कुछ विसंगतियां भी हैं। धारा 27 है, उसमें जेल का प्रावधान है। This is very unfortunate thing. एक तरफ तो पुनर्वास की बात की गई है, दूसरी तरफ जेल की बात की गई है। जो इन्फोर्समेंट एजेंसियां हैं, एनसीबी हो या कोई भी हो स्टेट, वो क्या करती हैं कि उनको पकड़ करके फिर जेल में डाल देती हैं और उनका फ्रेंड कोई है, जैसे रिया चक्रवर्ती का केस था, उसके भाई शोविक चक्रवर्ती का केस था, अब उनको ड्रग सिंडिकेट का हिस्सा मान लिया गया। तो हमारा कहना है कि जो ड्रग ट्रैफिकिंग है वो कॉमर्शियल एक्टिविटी होती है, जो जहां धन का रिसाइकलिंग होता है, जहां अपने पैसे का इस्तेमाल करके मुनाफा कमाया जाता है, इसको डिफ्रेंशिएट करने की ज़रूरत है, डिमार्केट करने की ज़रूरत है कि कौन एक सिंपल परचेजर है जो अपने फ्रेंड के लिए गलती से खरीद लिया, नासमझी में खरीद लिया, मास्टर के लिए खरीद लिया, और एक ड्रग ट्रैफिकर जो धन कमा रहा है, जो लोगों को बर्बाद करने के लिए पैसे कमा रहा है। तो मेरा मानना है कि उसको जो है आप डिफ्रेंशिएट करिए, डिमार्केट करिए और कंजम्पशन एस्पेक्ट जो है सिर्फ पुनर्वास की व्यवस्था हो, और कि अगर कोई चाहता है उसका पुनर्वास हो तो ड्रग डी एडिक्शन सेंटर में जाए, कोई एजेंसी उसको गिरफ्तार ना करे, डॉक्टर्स उसको ट्रीट करें।
All India Institute of Medical Sciences के रिपोर्ट हैं जिसको भारत सरकार के न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने कमीशन किया था। वो एक्सपर्ट्स ने अपने सर्वे रिपोर्ट में बताया है कि जो जेल हम भेज रहे हैं ये गलत कर रहे हैं, इन बच्चों के साथ ये नहीं होना चाहिए, ये गलत हो रहा है। आज अमेरिका जैसे देश में जिसके इशारे पे या जिसके प्रभाव में आकर के हमने ये बनाया था कानून, proponent country of of this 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 prohibition law, वो भी उसके 26 स्टेट्स तो अब डिक्रिमिनलाइजेशन की तरफ जा चुके हैं। पोर्चुगल ने इतना अच्छा रिजल्ट पाया है इसका डिक्रिमिनलाइजेशन करके, हमारा अपना स्टेट सिक्किम कर रहा है। तो हमको आज इस पर नए सोच के साथ आगे बढ़ना है। बच्चों को जेल भेजने की जरूरत नहीं है, इनको परेड कराया गया, भगाया जा रहा है। इक्कीस साल चौबीस साल के बच्चे हैं, चिंता की बात है, देश के भविष्य हैं। गलत संगति में पड़ गए। मैं भी कल गलत संगति में पड़ सकता था, मैं बिहार से आया था रजाई लेकर के, मैं भी भटक सकता था, लेकिन संजोग है मैं नहीं भटका। मैं तो चाय भी नहीं लेता, सिगरेट भी नहीं पीता, मैं विदेश गया हूँ डेलीगेशन के साथ, लेकिन मैंने कभी वहाँ दारू नहीं पिया। लेकिन आज हकीकत यह है, फ़ोन पे कभी हम भी कल, अरे रात में मुझे नींद नहीं आती, मुझे तो एक बोतल दारू चाहिए। हम चैट पे मान लीजिए हमने कह दिया कि अरे हमें तो रोज ड्रग चाहिए, अब हमें पकड़ करके जेल में डाल दोगे, ये क्या व्हाट्सअप चैट है? तो हमने माननीय न्यायालय से हस्तक्षेप की मांग की है कि इस पर भी लॉ रखा जाए, बनाया जाए।
मैं क्या मेंशनिंग हो गई सुनवाई कब है अभी?
अभी इसकी डायरी नंबर मिली है, उम्मीद है कि इस पर सफलता मिलेगी आप सबकी दुआ से।
आखिरी में एक चीज़ छोटी सी चीज़ पूछना चाहूँगा, ऐसा तो नहीं है कि जिस चीज़ की आप बात कर रहे हैं decriminalisation of consumption, benefit of doubt उठाकर जो इस मामले में ड्रग ट्रैफिकिंग करते हैं वो बच जाएंगे?
जी नहीं, क्यों बचेंगे? जिनका अकाउंट देखा जाएगा, जिनकी जिनकी सारी गतिविधि देखी जाएगी, जो बच्चे हैं, जो सिंपल हैं, क्या कहते हैं, चैट कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, आपस में कंजम्पशन के लिए कर रहे हैं, अगर रिया चक्रवर्ती या कोई भी, इनके केस तो समाज के सामने आ गए। जो बच्चे हैं जिनके जिनके केस समाज के सामने नहीं आए, उनके बारे में सोचिए, उनके बारे में कोई चिंता करने वाला है? देश में बहुत से लोग हैं, आज भी वीर भगत सिंह बनने वाले बहुत से लोग हैं, कमी नहीं है, लेकिन उनकी चिंता होनी चाहिए। जो जो अनसंग बच्चे हैं जिनके बारे में कुछ नहीं आया है समाज के सामने में, तो इनके केस तो समाज के सामने में आ गए। मेरा यही कहना है कि इनका पुनर्वास करके भारत सरकार अब इस पर खुद कदम उठा रही है, ये स्वागत योग्य है। दुनिया भर में आज का आज कदम है डिक्रिमिनलाइजेशन की तरफ, लेकिन जो ड्रग ट्रैफिकर हैं उनकी गतिविधि तो सामने में आ जाएगी, जो कमर्शियल एक्टिविटी कर रहे हैं उन किसी न किसी रूप में तो व्यापक अगर स्केल पे आप कर रहे हैं तो नेचुरली पकड़ा जाना चाहिए, उनको बीस साल की सजा होनी चाहिए। यही मेरी यही मेरी इसमें चिंता व्यक्त की गई है। जो मैंने चिंता पहले व्यक्त की थी पीआईएल में, वो चिंता सही साबित हुई है। भारत सरकार भी जागी है। मैं नमन करता हूं भारत सरकार को। हालांकि भारत सरकार पहले भी इस पर काम कर रही थी। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय जो है कमीशन किया था एक report, All India Institute of Medical Sciences के एक्सपर्ट्स ने दिया है, विधि सेंटर ने भी अपना रिपोर्ट दिया है। तो हम चाहेंगे कि इस पर कार्रवाई जल्दी से हो और जब तक सरकार कानून एक मॉडिफाई नहीं कर लेती है तब तक ये सब जो ऑपरेशंस हैं इनके खिलाफ, ड्रग यूजर्स के खिलाफ, इसको तुरंत रोकिए, इनको रोकिए। जो बच्चे जेल में हैं उनको निकालिए, जो बेल पे हैं उन पर केस खत्म करिए, उनसे चुपचाप काउंसलिंग करिए, उनकी आइडेंटिटी को गुमनाम रखिए, जैसे किसी भी महिला के साथ जब कुछ दुराचार होता है तो उनकी पहचान को गुमनाम रखने की जरूरत है, उनको समाज के सामने परेड मत कराइए। हम माननीय न्यायालय से यही मांग करेंगे इस पर कार्रवाई हो।
सवाल यही है कि किस तरीके से ड्रग कंजम्पशन और ड्रग ट्रैफिकिंग को कानून जो है वो अलग-अलग भेद करता है और साथ ही साथ जो लोग ड्रग के कुचक्र में फंस गए हैं, उसके आदतन बन गए हैं, जिनकी आदत बिगड़ गई है, कैसे उनको जेल में न डालकर उनको सुधारे जाने की कोशिश की जाए, इसी को लेकर ये याचिका सुप्रीम कोर्ट में डाली गई है। देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट कैसे बदलते हुए वक्त में ड्रग कंजम्पशन के डिक्रिमिनलाइजेशन को लेकर आगे आदेश देती है। वीडियो जर्नलिस्ट गोपाल दत्त शर्मा के साथ मैं गौरव श्रीवास्तव, टाइम्स नाउ नवभारत, दिल्ली।